दोस्तों, एफएमसीजी सेक्टर एक एवरग्रीन सेक्टर माना जाता है। काफ़ी सारा इन्वेस्टर्स का काफ़ी सारा एक्सपेक्टेशन रहता है इस एफएमसीजी सेक्टर के ऊपर। हम लोग आज ऐसे एफएमसीजी स्टॉक के ऊपर बात करेंगे, उसी एफएमसीजी सेक्टर का, जो कि काफ़ी सारा इन्वेस्टर्स का एक्सपेक्टेशन को तोड़ा हुआ है, काफ़ी सारा इन्वेस्टर्स का एक्सपेक्टेशन को डिस्ट्रॉय किया हुआ है और उसमें बहुत कोई का पैसा उसमें फंसा हुआ है और स्टक करके रखा हुआ है पोर्टफोलियो में। अभी बारह रुपये में ट्रेड कर रहा था, कर रहा है, जो कि पहले दो तीन साल पहले साठ सत्तर रुपये में भी ट्रेड कर रहा था। काफ़ी सारे इन्वेस्टर उसमें एंट्री किए हुए थे, बट उनका लगभग उसी स्टॉक में लगभग जीरो हो गया है। अगर बोला जाए तो टेन परसेंट बच गया है बाकी को छोड़ के, टेन फिफ्टीन परसेंट बच गया है पैसा बाकी को छोड़ के। तो इसमें हम लोग को क्या करना है, अभी कौन सा फेज में एंटर करने वाला है, इसका फ्यूचर आगे क्या होने वाला है, और इसमें अगर आप लोग बने हुए हो तो आप लोग को क्या करना है, आपको निकल जाना है या ऑलरेडी फिर से वहाँ पे एवरेज आउट करना है, एक एक करके डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इसका फंडामेंटल फिनेंशियल के ऊपर, फिर हम लोग बात करेंगे एक एक जो Technical Analysis हम लोग आज पर तो प्रैक्टिस करते हैं। आखिर तक वीडियो को जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, Market Delight में स्वागत है आपको। मैं लेके चलता हूँ फ्यूचर कंज्यूमर की तरफ। तो फ्यूचर कंज्यूमर, जैसे कि मैं बात किया कि ये सोर्सिंग, मैन्युफैक्चरिंग, ब्रांडिंग, मार्केटिंग और डिस्ट्रीब्यूशन, पांच चीज में काम करता है on the case of the FMCG. और इसका जो एक्सप्लोजर है, इसका जो मार्केट है, ये नॉर्मली अर्बन और रूरल एरिया में फैला हुआ है, जैसे कि आप लोगों को पता है। और यहाँ पे सबसे जो बुरी बात है मेरे को जो लगा, that is R O C two point nine two. R O C का मतलब मैं समझा देता हूँ, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड, जो कि अगर, अगर सौ रुपये आप देते हो तो सौ रुपये से आपको दो रुपये बयानवे पैसा बना के देता है, खाली तीन रुपये का आसपास बना के देता है, करेक्ट। और इसके बाद यहाँ पे अगर चेक करोगे इसका पीयर्स में, बाकी एफएमसीजी का अगर देखोगे तो जैसे कि यहाँ पे तो उतना शो नहीं कर रहा है, जैसे कि आप लोग का ब्रिटानिया का हो गया या एचयूएल का हो गया, लगभग उनका फिफ्टी के ऊपर है, और एचयूएल का तो R O C more than hundred भी है, करेक्ट। उसके बाद यहाँ पे जो डेट है, डेट का रेशियो बहुत ज़्यादा है, राइट, जो कि सिक्स ट्वेंटी थ्री करोड़ के आसपास का आ रहा है, और डेट टू इक्विटी रेशियो निकल के आता है जीरो पॉइंट फाइव नाइन, जो कि जीरो पॉइंट फाइव से नीचे जीरो होता है तो बहुत अच्छी बात होता है, और जीरो पॉइंट फाइव से नीचे होगा तो आइडियल होता है, क्योंकि स्मॉल कैप कंपनी है, वो लोग लोन लेते हैं for the expansion of the business, but फिर भी जीरो पॉइंट फाइव से ऊपर चला जाता है तो हम लोग उसमें इन्वेस्टेड नहीं होना है, ये आज पर the our thumb rule, correct. उसके बाद यहाँ पे प्रोमोटर होल्डिंग सिर्फ और सिर्फ फोर्टी फाइव परसेंट रह गया है, जो कि फिफ्टी परसेंट हम लोग का थ्रेशोल्ड है, उसके भी नीचे है। और यहाँ पे प्लेस परसेंटेज जो गिरवी रखा हुआ शेयर ninety two point nine seven percent है। ये बात समझ में आ रहा है, सौ रुपये में बयानवे रुपये उसका जो भी प्रॉपर्टी है वो गिरवी में है। वो कंपनी अगर कुछ भी हो जाए तो उसको आपको जो भी इन्वेस्टर होता है उसको पैसा देने लायक बचेगा भी नहीं, ये आपको मैं बता देता हूँ। और यहाँ पे तो आर ओ ई हम लोग देख नहीं सकते because of this debt, debt बहुत ज़्यादा है तो हम लोग आर ओ ई देख नहीं सकते। उसके बाद फ्री कैश फ्लो, प्रॉफिट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, हम लोग एक बार प्रॉफिट में प्रॉफिट लॉस स्टेटमेंट देख लेते हैं कि प्रॉफिट माइनस में दिख रहा है from the last ten years, correct. किसी दिन भी किसी साल में मेरे को पॉजिटिव अभी तक नहीं दिख रहा है। 216 करोड़ माइनस, 6 करोड़ माइनस, 26 करोड़ माइनस, तो यहाँ पे मेरे को पॉजिटिव एक भी नहीं दिख रहा है। अगर क्वार्टरली के हिसाब से देखोगे तो क्वार्टरली भी उसका आपको नेगेटिव ही दिखेगा। खाली मार्च 2019 में एक क्वार्टर था जो कि पॉजिटिव आपका प्रॉफिट दर्ज किया हुआ था, प्रॉफिट शो किया हुआ था 8 करोड़ का, बट स्टिल कैश फ्लो उसका नेगेटिव है। अगर कंपनी का बिजनेस हो रहा है, प्रॉफिट भी हो, अगर भी प्रॉफिट हो रहा है, यहाँ पे तो नहीं हो रहा है, अगर भी प्रॉफिट होता फिर भी कैश कंपनी के पास नहीं आ रहा, माइनस फाइव डबल वन करोड़, फिर उसके बाद 802 करोड़ लास्ट 5 साल का अगर एवरेज निकाला जाए तो, तो बहुत ही ख़राब कंडीशन है in the case of the fundamental. और फिनेंशियल भी हम लोग देख लिए, प्रॉफिट लॉस के बैलेंस शीट में कुछ है ही नहीं, पूरा खोखला है। और यहाँ पे अगर पॉजिटिव निकाला जाए तो मेरे को एक भी पॉजिटिव ढंग का मिला नहीं अब तक, करेक्ट। तो देख, देखते हैं अभी जो अब ये तो मान गए कि हम लोग की कंपनी का फंडामेंटल ख़राब है और फिनेंशियल ख़राब है। एक बार टेक्निकल देख लेते हैं। कभी-कभी क्या होता है ना, आ, कुछ भी जो हवा होता है, एक भेड़ की चाल होता है, मार्केट जब ऊपर चढ़ता है या गिरता है उसके साथ ये कंपनी का भी प्राइस उसी हिसाब से फ्लक्चुएट होता रहता है। तो अभी का सिचुएशन में क्या है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पे देखिए अच्छा खासा क्रॉसओवर किया हुआ है फाइव एट थर्टीन में। तो फाइव एट थर्टीन में क्रॉसओवर के बाद फिर नीचे की तरफ गया हुआ है और अच्छा इंटेंसिटी के साथ गया हुआ है। इसमें फोर्स बहुत ज़ोरदार है, तो और नीचे आने के लिए भी संभावना है इसमें। और इसको कंफर्म करने के लिए इसका अपर वाला जो टाइम फ्रेम है उसमें भी एक बार चेक कर लेते हैं। इसमें भी अच्छा खासा यहाँ पे क्रॉसओवर करने के लिए कोशिश कर रहा है और नीचे की तरफ इशारा कर रहा है, नीचे की तरफ डायरेक्शन दिखा रहा है। तो यहाँ पे भी एक बियरिश ट्रेंड है और 1 मंथ के हिसाब से देखा जाए on the long term complete bearish trend अभी भी कोशिश किया हुआ था, यहाँ पे, यहाँ पे कॉर्नर प्रोड्यूस करके यहाँ पे कोशिश किया हुआ था, बट स्टिल ये आपका जो भी फंडामेंटल है इसको ऊपर बढ़ने नहीं दे रहा है। तो कंप्लीट बेयरिश ट्रेंड यहाँ पे आप लोग को देखने के लिए मिल जा रहा है और कितना बेयरिश हो सकता है ये आप, आप लोग को डाइवर्जेंस में पता चलेगा, आप लोग वीडियो देखते रहिए। तो मल्टीबैगर तो देखना नहीं है इसमें, तो लॉन्ग टर्म के व्यू हम लोग का आता है। और यहाँ पे जैसे कि रिवर्स ट्रायंगल हम लोग का एक अच्छा खासा मल्टीबैगर पैटर्न होता है, लेकिन यहाँ पे वो रिवर्स ट्रायंगल का जो पैटर्न है वो डिस्ट्रॉय हो चुका है, तो आपको यहाँ पे कोई भी कंक्लूजन नहीं मिलने वाला है for the long term, correct. उसके बाद हम लोग सीधा चलते हैं कैंडल स्टिक पे। यहाँ पे तो कैंडल बना ही नहीं। एक दो चीज़ आपको मैं बता देता हूँ कि यहाँ पे जो ग्रीन कैंडल बना है इसके साथ अच्छा खासा वॉल्यूम सपोर्ट में था। उसका बाद ये जो दो कैंडल है ये पूरा उस, ये जो ग्रीन कैंडल को डिस्ट्रॉय कर चुका है। तो इसका मतलब है अगर और एक बार ग्रीन कैंडल बन जाए तो यहाँ पे, सॉरी रेड कैंडल बन जाए तो ये वाला जो ग्रीन कैंडल का कोई वैल्यू नहीं रहेगा और ये फिर से वापस नेगेटिव ट्रेंड में आ जाएगा। अगर आप लोग यहाँ पे फिबोनाची ड्रॉ करोगे तो कहाँ से शुरू करोगे आपको पता भी नहीं चलेगा, राइट। तो यहाँ पे फिबोनाची ड्रॉ करके कोई फ़ायदा है नहीं, क्योंकि इसका अपर जो सेगमेंट है लगभग आपको दिखेगा कि 2017 के आसपास का है, मतलब तीन साल पहले का। तो तीन साल पहले से हम लोग अगर फिबोनाची ड्रॉ भी करते हैं तो हम लोग को कोई रिजल्ट मिलने वाला है नहीं, राइट। तो यहाँ पे फिबोनाची हम लोग को कोई कंक्लूजन नहीं निकाल सकता, इसलिए हम लोग ड्रॉ नहीं कर रहे हैं। अभी हम लोग आ चुके हैं डाइवर्जेंस में, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है इस आज का जो Technical Analysis में। यहाँ पे देखिए काफ़ी लॉन्ग टर्म में एक अच्छा खासा डाइवर्जेंस बना हुआ है। इस डाइवर्जेंस का मतलब है क्या कि लोअर हाई यहाँ पे वॉल्यूम में बन रहा है हायर हाई, जो कि एक बियरिश ट्रेंड है, बियरिश डाइवर्जेंस है। तो इतना लंबा बना हुआ है, मैं बताना चाह चाहूँगा कि आप लोगों को 2019 मई से बना हुआ है और ये ख़त्म हुआ है आपका ये वाला डाइवर्जेंस 26 जून को, राइट। तो यहाँ पे जितना लंबा आपका डाइवर्जेंस होगा उतना लंबा उसका रिजल्ट होगा, और ये एक बियरिश डाइवर्जेंस है, तो इसका कब तक नीचे जाएगा इसका कोई हिसाब नहीं है। अभी के लिए मैं बताना चाहूँगा ये वाला चीज़, करेक्ट, क्योंकि आपको क्लियर पिक्चर दिखाने का मेरा इरादा है इस चैनल का, करेक्ट। और यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं, इसमें निफ्टी के साथ कोरिलेशन दिख के कोई फ़ायदा है नहीं, तो इसमें हम लोग स्टॉकेस्टिक आरएसआई में काम करेंगे, क्योंकि स्टॉकेस्टिक आरएसआई कुछ हम लोग को हद तक दे सकता है कंक्लूजन, करेक्ट। तो यहाँ पे जैसे कि आप लोगों को पता है कि ऑलरेडी ये चल रहा है ओवरसोल्ड जोन में, तो ओवरसोल्ड जोन में अभी तक कोई भी मतलब Buying सिग्नल अभी तक नहीं आया हुआ है। यहाँ पे वन डे का चार्ट में देख रहा हूँ, वन डे का चार्ट में जब भी ये ओवरसोल्ड जोन जोन में रहता है और दो ग्रीन कैंडल कम से कम बनता है यहाँ पे, तब हम लोग को एक बार Buying का अपॉर्चुनिटी देखना चाहिए, करेक्ट। और वन वीक के हिसाब से अगर देखोगे तो सेम सिचुएशन अगर आपको मिलेगा, तो यहाँ पे ऑलरेडी दो रेड कैंडल बन चुका है और यहाँ पे ओवर बॉट जोन से ओवर सोल्ड जाने के लिए कोशिश भी कर रहा है। तो इसका मतलब है कि completely bearish trend on the one week chart. अगर वन वीक चार्ट में बियरिश ट्रेंड एक बार दिखा रहा है तो ये चार चार से पाँच वीक तक ये नीचे जा सकता है, कंप्लीट डाउन ट्रेंड में जा सकता है, करेक्ट। जा सकता है क्या, ये जाएगा भी, इस, इतना इसका कंफर्मेशन भी मिल जा रहा है बाकी सब चार्ट में। और वन मंथ के हिसाब से देखोगे तो यहाँ पे कंप्लीट ग्रीन कैंडल बना नहीं है, दो ग्रीन कैंडल बना है और ओवरसोल्ड जोन में है। तो ये यहाँ पे मंथली वाइज एक बुलिश ट्रेंड दिखा रहा है, लेकिन बुलिश ट्रेंड कहाँ तक कहाँ से शुरू होगा, जैसे कि ये जो आपका कैंडल बन रहा है वन मंथ का चार्ट है, ये एक मंथ का है, फिर इसी मंथ का जब तक रिजल्ट नहीं निकलेगा तब तक आपको इसको वेट करना है। जैसे कि एक सात से थर्टी फर्स्ट जुलाई तक आपको वेट करना है। अगर ये वाला कैंडल रेड बनता है तब जाके आप लोग को कोई कंफर्मेशन नहीं मिलेगा। अगर ग्रीन बनता है then आप लोग को एक अच्छा खासा कंफर्मेशन मिलेगा और यहाँ पे आप लोग for the long term buy कर सकते हो, राइट, जब तक ये ओवर बॉट जोन पे ना आ जाए। अगर आप चैनल के साथ जुड़े नहीं हो तो एक बार जुड़ जाइए सो that मैं आपको अपडेट कर सकूं। कहीं पे भी मैं भूल भी जाता हूँ, आप, आप लोग एक बार कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा सो that मैं आपको रियल टाइम में अपडेट करता रहूँगा, करेक्ट। तो मैं एक, एक बार इसको समराइज कर दूं, Fundamental और फाइनेंशियल बहुत ही ख़राब है और फाइव एट थर्टीन में पूरा बियरिश ट्रेंड है और यहाँ पे मल्टीबैगर में हम लोग को कोई कंक्लूजन नहीं निकला हुआ है। कैंडल स्टिक में हम लोग को यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल दिखा था, एक सनसाइन दिखा था, बट यहाँ पे ये वाला जो दो रेड कैंडल इसको डिस्ट्रॉय कर चुका है, तो ये भी बेयरिश ट्रेंड में है। डाइवर्जेंस तो हम लोग को बहुत अच्छे से हेल्प किया हुआ है, क्योंकि Long term Long term के लिए ये बेयरिश डाइवर्जेंस बना है, मतलब ये Long term के लिए बेयरिश ट्रेंड में जाने वाला है, करेक्ट। और इसका फेज अभी तक शुरू हो गया है। और यहाँ पे हम लोग एक जो भी है अभी वेट एंड वॉच कि थर्टी फर्स्ट जुलाई तक यहाँ के अगर पॉजिटिव में क्लोज होता है तो हम लोग इसमें कुछ डिसीजन ले सकते हैं, करेक्ट। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको फ्यूचर कंज्यूमर के ऊपर जो भी डिलेमा होगा आपको क्लियर हुआ होगा, और इसमें कोई भी डाउट है तो एक बार कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, सो that आपका डाउट मैं क्लियर कर सकूं। और कोई भी वीडियो के लिए कोई भी stock analysis आपको ज़रूरत है, आपको आप लोग चाहते हो कि मैं वीडियो में करूं इस चैनल में, तो एक बार कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो आज के लिए वीडियो इतना ही। आपका अपना, अपना फैमिली का और अपना पोर्टफोलियो का, तीनों का अच्छे से ख्याल रखिए और आगे का वीडियो के लिए मेरे को इजाज़त दीजिए। Thank you, thank you so much.